हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आई होप कि आप लोग सब सही होंगे और अच्छे होंगे। तो आज हम बनाने वाले हैं रसगुल्ले की रेसिपी और यह रसगुल्ले की रेसिपी हम मिल्क पाउडर से बनाएँगे। तो आइए देरी ना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। ये रेसिपी आपको बेहद पसंद आएगी, आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। और अगर रेसिपी आपको पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में इसे लाइक करें और शेयर करना तो बिल्कुल भी ना भूलिए। रेसिपी बनाने के लिए हमने एक बर्तन ले लिया है और इसके साथ हम इसमें ऐड कर देंगे milk powder, क्योंकि हम रसगुल्ले मिल्क पाउडर से बना रहे हैं। तो एक कप हमने मिल्क पाउडर ऐड कर दिया है और इसी के साथ हम आधा कप milk powder और ऐड कर देंगे। सही माप के साथ अगर रसगुल्ले बनाए जाए तो ये बहुत ही अच्छे स्पॉन्जी बनकर तैयार होते हैं। तो यहाँ पर हमने डेढ़ कप मिल्क पाउडर लिया था, तो इसी के अनुसार हम यहाँ पर ढाई कप पानी ऐड कर देंगे। पानी आपने यहाँ पर नॉर्मल ही लेना है और नॉर्मल पानी को इसमें ऐड कर देना है और इसके बाद हम एक विक्सल लेंगे, उसकी सहायता से इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसकी जगह पर आप चम्मच की सहायता भी ले सकते हैं। तो इससे यह अच्छे से मिक्स हो जाता है। जब ये अच्छे से मिक्स हो जाए तो फिर हम इसे गैस पर ले जाएँगे और गैस पर हमें इसे मीडियम फ्लेम पर रख देना है। गैस पे रखने के बाद भी इस बात का ध्यान देना है, इसे हमें चलाते रहना है ताकि यह तली पे ना चिपके, क्योंकि यह पाउडर फॉर्म में होता है तो यह गाढ़ा सा होता है और तली पर यह चिपक जाता है। तो इसे हमें इस प्रकार हिलाते रहना है और चलाते रहना है। कुछ देर के बाद गैस की फ्लेम को हमें हाई कर लेना है और हाई फ्लेम पर दूध को अच्छे से उबाल लेना है। तो कुछ ही समय में हम देखेंगे कि दूध में अच्छा सा उबाल आ चुका है। तो यहाँ पर देखिए दूध में एक अच्छा सा उबाल आ चुका है और अब हमें गैस की फ्लेम को लो कर देना है। तो लो फ्लेम पर हम थोड़ी देर इसे और पका लेंगे और इसके बाद हमें गैस की फ्लेम को बंद कर लेना है। दूध उबल जाए इसके बाद आप इसे हिला लें अच्छे से और इसके बाद अब हम इसे फाड़ने के लिए यहाँ पर नींबू के रस का प्रयोग कर रहे हैं। रस को हमने पहले ही कटोरे में निकाल लिया था, तो यहाँ पे दो दाने हमने नींबू के लिए थे और इस प्रकार इसे डालना है और फिर चलाते रहना है। तो कुछ ही समय में आप देखेंगे कि जो दूध है वो फट गया है। तो इस स्टेज पर यहाँ पर देखिए दूध हमारा फट चुका है। नींबू के रस के जगह पर आप विनेगर का भी यूज कर सकती हैं। तो यहाँ पर मैंने नींबू के रस से ही दूध को फाड़ लिया है और अब हम इसे अच्छे से छान लेंगे। तो यहाँ पर देखिए जो दूध है वो फट चुका है। तो हमें इसे छानने के लिए नीचे से एक ऐसा बर्तन चाहिए जिसमें यह पानी अलग से हो जाए और इसमें हम लगा लेंगे एक कॉटन का कपड़ा और अब हम इसमें फटे हुए दूध को ऐड कर देंगे।
फटा हुआ दूध हमने डाल दिया है और इसके बाद हम इसमें थोड़ा सा ठंडा पानी भी ऐड करेंगे। ठंडा पानी हम इसलिए ऐड कर रहे हैं क्योंकि जितना भी इसमें हमने जो नींबू का रस डाला था उसका खट्टापन निकल जाएगा और जो हमारे रसगुल्ले हैं वो बहुत ही अच्छे बनकर तैयार होंगे। अगर हम इसे यूँ ही रख दें तो इससे यह होगा कि जो रसगुल्ले हैं उसमें खट्टापन आएगा। तो इस प्रकार हमें इसे निकाल लेना है पानी को और अब हमें इसमें एक गांठ लगा लेनी है और एक थाली के ऊपर इसे इस प्रकार रख देना है। और यहाँ पर हमें चाहिए अब एक ऐसी प्लेट और प्लेट की सहायता से हम इसे ऊपर से कवर कर लेंगे और एक भारी चीज़ चाहिए जिससे ये दब जाए। तो यहाँ पर हमने बट्टा ले लिया है और इसे इसे दबाकर रख दिया है। लगभग हम इसे आधे से एक घंटे के लिए छोड़ देंगे। आधे से एक घंटा हो चुका है और अब हम इसे निकाल लेते हैं। milk powder से पनीर बनकर तैयार हो चुका है और इसमें थोड़ा पानी निकल कर आया है। तो यहाँ पर हमें एक सूखी थाली लेनी है जिसमें पानी ना हो और इस पनीर को हम इसमें ऐड कर देंगे और इसके बाद हमें इसे हल्के हाथों से खूब देर तक मसलना है। इससे यह होगा कि जो हमारे रसगुल्ले हैं वो स्पॉन्जी बनकर तैयार होंगे। तो आपको इसमें बिल्कुल भी कंजूसी नहीं करनी है मसलने में, इसे ज़ोर ज़ोर से इस प्रकार से हाथों से मसलना है और जितना आप इसे अच्छा मसलेंगे उतने ही आपके जो रसगुल्ले हैं वो स्पॉन्जी बनकर तैयार होंगे। लगभग सात से आठ मिनट हो चुके हैं और इसी प्रकार हमने इसे अच्छे से मसल दिया है और इसका एक अच्छा सा डो बनकर तैयार हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए इसका एक अच्छा सा हम डो बना लेते हैं और डो बनाने के बाद अब हमें इसकी छोटी-छोटी लोइयाँ तोड़ लेनी है। जिस साइज़ के आपने रसगुल्ले बनाने हैं आप उसी साइज़ के यहाँ पर लोइयाँ तोड़कर तैयार करेंगी। तो यहाँ पर मैंने मीडियम साइज़ के लोइयाँ तोड़ी हैं, तो इसी प्रकार के यहाँ पर मैंने रसगुल्ले तैयार करने हैं। तो इसी के अकॉर्डिंग हम सारे ही लोइयों को तोड़कर इसी प्रकार बना लेंगे। तो यहाँ पर सारे ही रसगुल्ले हमारे बनकर तैयार हो चुके हैं। तो अब हम इसके लिए चाशनी बनाकर तैयार करते हैं। चाशनी बनाने के लिए हमने एक पैन ले लिया है और इसमें ऐड कर दिया है दो गिलास पानी और गैस की फ्लेम को हमें हाई कर लेना है। तो हाई फ्लेम पर हम चाशनी बनाएँगे और इसके बाद इसी के अकॉर्डिंग एक गिलास हम शुगर ऐड कर देंगे और अब हम वेट करेंगे कि शुगर अच्छे से मेल्ट हो जाए। और यहाँ पर हम ले लेंगे एक चम्मच। चम्मच की सहायता से हमें शुगर और पानी को इस प्रकार से अच्छे से मिक्स कर लेना है। इस प्रोसेस से जो शुगर है वो जल्दी ही पानी में घुल जाती है।
तो यहाँ पर कुछ ही समय में देखिए शुगर अच्छे से मेल्ट हो चुकी है और अब हमने यहाँ पर लगभग आधा चम्मच इलायची पाउडर लिया है, उसे भी इसमें ऐड कर लिया है। इससे जो हमारे रसगुल्ले हैं वो बहुत ही अच्छे बनेंगे क्योंकि इलायची का जो स्वाद होता है वो बहुत ही अच्छा होता है। तो यहाँ पर पानी उबल चुका है, हमें अब ऐड कर देने हैं milk powder से बने हुए रसगुल्ले और इसमें हमने सारे ही रसगुल्लों को ऐड कर देना है। जब आप इसमें रसगुल्ले ऐड करें तो उस समय गैस की फ्लेम को आपने लो कर लेना है। लो फ्लेम पर ही इसमें रसगुल्ले डालने हैं। इससे जो आपके रसगुल्ले हैं वो फटेंगे नहीं और अच्छे से तैयार होकर बनेंगे। तो यहाँ पर हमने सारे ही रसगुल्ले इसमें ऐड कर लिए हैं और अब हमें चाहिए एक प्लेट। तो प्लेट से हम इसे कवर कर लेंगे। कवर करने का एक अच्छा सा तरीका है, आपने प्लेट को पूरा कवर नहीं करना है, थोड़ी सी इसमें जगह छोड़नी है। इससे यह होगा कि इसमें उबाल नहीं आएगा और बीच-बीच में आपने इसे चलाना बिल्कुल भी नहीं है। प्लेट को अब हम निकाल लेते हैं क्योंकि लगभग पाँच मिनट हो चुके हैं और पाँच मिनट के बाद हम देख लेते हैं तो ये काफ़ी फूल चुके हैं। अभी हम इसे थोड़ी देर और पकाएंगे। तो यहाँ पर अब हमने इसे बिल्कुल भी हाथ नहीं लगाना है। इसे हिलाने का एक तरीका होता है। तो आपने पैन को इस प्रकार पकड़ना है और चारों तरफ से इसे घुमा लेना है। तो इसी प्रकार हमें इन्हें हिलाना है। इसी से जो हमारे रसगुल्ले हैं वो अच्छे से बनकर तैयार होंगे। तो यहाँ पर हमारे जो रसगुल्ले हैं वो बनकर तैयार हो चुके हैं। तो अब हम इन्हें सर्व कर लेते हैं।
I hope आज की रेसिपी आपको बेहद पसंद आई होगी। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।